हेलो फ्रेंड्स, मैं सोनिया, SoniyaKiRasoi में आप सबका स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरी वीडियोस, मेरी मेहनत पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें और मेरी नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन प्रेस ज़रूर करें। चलिए आज की रेसिपी की ओर चलते हैं। आज की रेसिपी के लिए यहाँ मैंने सबसे पहले एक फ्राई पैन में वन फोर कप देसी घी लिया है। अब घी को अच्छे से मेल्ट कर लेना है। घी मेल्ट हो जाने पर यहाँ थोड़ा सा बारीक किया हुआ काजू और थोड़े से बारीक कटे हुए बादाम ऐड करेंगे। अब दोनों चीज़ों को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है और गैस का फ्लेम हमें स्लो ही रखना है। दोनों चीज़ें थोड़ी फ्राई हो जाने के बाद इसमें थोड़े से किशमिश ऐड कर लेंगे। किशमिश को हमने इसमें थोड़ी देर बाद ही ऐड करना है क्योंकि किशमिश बहुत जल्दी फ्राई हो जाते हैं। देखिए इस तरह से अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है। देखिए हम सभी चीज़ें गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। आइए अब इन्हें एक प्लेट में अलग कर लेंगे। देखिए इस तरह से सभी चीज़ों को घी से अलग कर लें और बची हुई घी में यहाँ मैंने हाफ कप सूजी लिए है। आप एक कटोरी माप के लिए रख लें और उसी माप से ही सभी चीज़ों को मेजरमेंट करना है। इससे हमारे हलवे बहुत ही अच्छे रसीले बनकर तैयार होंगे। देखिए इस तरह से हमें सूजी को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। गैस का फ्लेम हमें स्लो ही रखना है। अब हमें यहाँ एक कटोरी पानी ऐड करना है। पानी को थोड़ी सावधानी से डालें, यह बहुत ही उछलता है, हाथ में आपके बिल्कुल भी ना लगे। देखिए इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके पूरा एक कटोरी हमें पानी ऐड कर लेना है। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। फिर इसमें हाफ कप शुगर ऐड करना है। अब इसका परफेक्ट मेजरमेंट है आधा कटोरी सूजी, आधा कटोरी शक्कर और एक कप पानी। अब सभी चीज़ों को चम्मच चलाते हुए मिक्स कर लीजिए जब तक पूरा पानी सूख ना जाए। अब देखिए इस तरह से हमें गैस का फ्लेम स्लो ही रखना है और चम्मच चलाना बिल्कुल भी बंद नहीं करना है, नहीं तो हलवा तले पे लग सकता है। देखिए थोड़ी देर के बाद यह गाढ़ा होने लगा है और पैन छोड़ने लगा है। अब जो हमने ड्राई फ्रूट्स फ्राई करके रखे थे उन्हें ऐड कर लेना है। देखिए इस तरह से सभी ड्राई फ्रूट्स को ऐड कर लें और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब हमारा स्वादिष्ट हलवा बनके तैयार है। आइए अब इन्हें एक सर्विंग डिश में सर्व कर लेंगे। आपको मेरी suji halwakirecipe कैसे लगी कमेंट करके मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और एक बार इस सूजी के हलवे को मेरे तरीके से ट्राई ज़रूर करें। देखिए मुंह में ले जाते ही घुल जाएंगे, बहुत ही स्वादिष्ट हलवा बनकर तैयार हुए। आप इस रेसिपी को एक बार मेरे तरीके से ट्राई ज़रूर करें। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।